बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear student. Second year biology chapter number 23 according to smart syllabus हम पढ़ रहे थे Biotechnology को। तो Biotechnology में आज का आपका टॉपिक है DNA analyzing, जिसको DNA fingerprinting भी कहते हैं। और DNA analyzing या DNA fingerprinting, इसका बहुत यूज़ है आज के दौर में। <clears throat> जैसे कि आप भी जानते हैं, फोरेंसिक जितना भी काम होता है वो सारा डिपेंड करता है DNA analyzing के ऊपर, DNA fingerprinting के ऊपर। तो आज का आपका जो टॉपिक है बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है। स्टार्ट करते हैं हम एनालाइजिंग DNA को। दूसरा नाम इसका, सेकंड नेम इसका DNA fingerprinting है। और कुछ स्टे-, स्टेप्स हैं, होते हैं DNA को एनालाइज करने के। अ, एनालाइजिंग का मतलब पहले आप समझ लें। एनालाइजिंग का मतलब होता है आपने DNA के अंदर बेस सीक्वेंस को रीड करना है, यानी कि जो नाइट्रोजनस बेसिस होती हैं जैसे कि एडेनिन, गवानिन, थायामीन, साइटोसिन वगैरह, वो किस तरह से उनका सीक्वेंस आ रहा है न्यूक्लियोटाइड का, वो सीक्वेंस आपने रीड करना है, वो देखना है, उसको मैच करना है। जो फिंगरप्रिंटिंग होती है उसमें आपने DNA मैच करना होता है, तो उसको आप एनालाइजिंग DNA कहते हैं। तो कुछ स्टेप्स हैं। सबसे पहला जो स्टेप है formation of R F L Ps. अब ये आर एफ एल पीज़ क्या होते हैं? R F P R F L Ps जो होते हैं ये रिस्ट्रिक्शन फ्रेगमेंट लेंथ पॉलीमॉर्फिज्म, ये जो है आपका जो टारगेट DNA होता है उसके अनइक्वल साइज, लेंथ और वेट की बिना पर <clears throat> डिफरेंट वेट के डिफरेंट साइज़ के सेगमेंट्स होते हैं, तो उनको हम आर एफ एल पीज़ कहते हैं। तो उसके लिए वो तैयार करने के लिए सबसे पहला स्टेप है फॉर्मेशन उनकी। तो वो फॉर्मेशन कैसे होगी? जो जीनोम होगा, जो DNA होगा, उसको ट्रीट करेंगे रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के साथ। और रिस्ट्रिक्शन एंजाइम कौन से होते हैं? ये वो एंजाइम हैं जो DNA को कट करते हैं। तो DNA को कट करेंगे, जीनोम को कट करेंगे, जिससे फिर आर एफ एल पीज़ जनरेट होंगे। अब आर एफ एल पी जो है ये क्या होंगे जी? Different size, different length, different molecular weight, इसकी बिना पर डिफरेंट फ्रेगमेंट्स होंगे।
फिर इनकी पीसीआर करवाएंगे। पीसीआर से क्या होगा कि एम्पलीफिकेशन होगी। एम्पलीफिकेशन का मतलब होता है कॉपीज़ बनाएंगे हम बहुत सारी। नेक्स्ट जो दूसरा स्टेप होगा उसमें हम इलेक्ट्रोफोरेसिस करवाएंगे जेल के अंदर, और जेल जो है इसके अंदर हम यूज़ करेंगे एगरोज जेल। एक टाइप की जेल होती है, ख़ास किस्म की जेल है। जेल आपको पता है एक विस्कस मटेरियल जो जेल बोलते हैं। इसके अलावा इस एग्रोज जेल की खासियत ये है कि ये पोरस है। पोरस का मतलब ये है कि इसमें पोर्स मौजूद हैं और जब डीएनए के फ्रेगमेंट्स इसमें से मूव करते हैं तो वो उन पोर के रास्ते मूव करेंगे। तो इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या होती है? इलेक्ट्रोफोरेसिस का मतलब ये होता है कि आपने डीएनए के जो डिफरेंट पीसेस जनरेट किए हैं, जिनको हमने आर एफ एल पीज़ का नाम दिया है, उनको आपने सेपरेट करना है किसी इलेक्ट्रिक करंट की वजह से। तो वो जो फ्रेगमेंट्स हैं वो अपने साइज़, वेट, मॉलिक्यूलर लेंथ वगैरह, तो उसकी वजह से फिर वो सेपरेट हो जाएंगे और अपेयर होंगे एज ए स्मेयर के तौर पर। स्मेयर कहते हैं धब्बे नहीं होते, जैसे दाग धब्बे से होते हैं, इस तरह से अपेयर होंगे। तीसरा स्टेप है प्रोब का यूज़ करना। प्रोब जो होता है, प्रोब क्या होता है? प्रोब का एक ऐसे समझ लें जैसे कोई खोजी होता है, कोई खोज करने वाला होता है। क्योंकि जब जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस होती है तो हम उस डीएनए के फ्रेगमेंट्स को हम नहीं देख सकते, तो उसके लिए फिर हम डीएनए के न्यूक्लियोटाइड का बना हुआ कोई सीक्वेंस यूज़ करेंगे जिसको हम प्रोब का नाम देंगे। और प्रोब जो है हाइब्रिडाइज करेगा डीएनए के साथ और जो है वो रेडियो एक्टिव आइसोटोप पर मुश्तमिल होगा मेनली, और उसकी वजह से फिर हाइब्रिडाइजेशन होगी और वो उनको तलाश करेगा और आप उसको देखने के काबिल हो सकेंगे। क्योंकि आपने DNA fingerprinting करनी है, डीएनए को मैच करना है, तो तब ही पॉसिबल है जब आप उसको, जब आप प्रोब की मदद से उसको डिटेक्ट करेंगे। तो प्रोब भी सिंगल स्ट्रैंड होता है डीएनए न्यूक्लियोटाइड्स का, और जो सर्टेन पीसेस होते हैं डीएनए के वो हाइब्रिडाइज कर जाते हैं, उसके साथ मिल जाते हैं। एक डिवाइस इस डायग्राम में आपको नज़र आ रही होगी। <clears throat> सबसे पहले इसको समझ लें आप कि यहाँ पर ये जीनोम है, इसको रिस्ट्रिक्शन एंजाइम की मदद से इसमें हमने क्या करवाया जी, different R F L Ps generate करवाए।
उसके बाद पीसीआर की मदद से हमने इसको क्लोनिंग की, जीन की कॉपी बनाई। उसके बाद फिर ये डिवाइस है, इसको हम इसमें डीएनए रन करवाएंगे और ये जो है इसका इलेक्ट्रिक सप्लाई जो है इसको दी गई है क्योंकि इलेक्ट्रोफोरेसिस हो रही है, ठीक है। ये जो है इसका कैथोड है, ये एनोड है, ठीक है जी। तो उसके बाद फिर जब आप इसकी इलेक्ट्रोफोरेसिस करवाएंगे तो ये अपने साइज़ लेंथ की बिना पर रन करना शुरू करेंगे। नॉर्मल ज़िंदगी के अंदर भी ये होता है कि जो भारी साइज़ के होंगे, मोटे होंगे, जिनका वेट ज़्यादा होगा, वो सबसे पीछे होंगे और जो हल्के फुल्के होंगे, साइज़ वेट कम होगा, वो सबसे आगे आगे होंगे। अगर किसी कुछ लोगों की हम रेस करवा देते हैं तो वो जो है ना, जो भारी लोग होंगे वो पीछे होंगे मेरे जैसे, और जो हल्के फुल्के होंगे वो सबसे आगे होंगे। तो फिर ये जो डीएनए के जो फ्रेगमेंट्स हैं, ये हम जो है किसी ग्राफ के अंदर, किसी उसके अंदर हम इसको आपको नज़र आ रहे होंगे, ये वन टू थ्री, तो इसको जो है फिर आपने इस पर प्रोब अप्लाई करना है। ये प्रोब अप्लाई कर रहे हैं हम, इसके साथ हाइब्रिडाइज होके फिर आपको ये उसके बाद आपको नज़र आ जाएंगे, ये इस तरह से नज़र आएंगे, समेयर के तौर पे नज़र आएंगे। अब प्रोब जो हो सकता है वो रेडियो एक्टिव या फ्लोरिसेंट हो सकता है, यानी कि कोई चमक पैदा करने वाला रेडियो एक्टिव हो सकता है जो रेडिएशन खारिज करता है। और जो प्रोब का यूज़ है उसमें हम क्या करते हैं, हम जो बैंड ऑफ जो बैंड होते हैं, जो आर एफ एल पीज़ होते हैं, उनको एक दूसरे से अलग कर सकते हैं और प्रोब की मदद से उनको डिटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा प्रोब जो है वो जेनेटिक मार्कर के तौर पर भी यूज़ होते हैं, जिससे डिस्टिंक्टिव पैटर्न जो है हम रिकॉर्ड कर सकते हैं स्क्रीन के ऊपर, उनको हम जेनेटिक मार्कर कहते हैं। तो प्रोब जो है हम उनको जेनेटिक मार्कर का नाम दे भी देते हैं क्योंकि उनको हम रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके बाद फिर DNA analyzing की एप्लीकेशन है, DNA fingerprinting की एप्लीकेशन है। सबसे पहले नंबर पे डायग्नोसिस ऑफ डिजीज़, जितनी भी जो विरासती बीमारियां होती हैं उनको हम डायग्नोज कर सकते हैं इसकी मदद से, जैसे कि हीमोफीलिया है, डायबिटीज़ है, पार्किंसन डिजीज़ वगैरह है। तो इन चीज़ों को हम क्या कर सकते हैं, डायग्नोज कर सकते हैं। इसके अलावा फोरेंसिक लेबार्ट्री जो होती हैं, फोरेंसिक लेबार्ट्री जितनी भी होती हैं, जैसे कि जहाँ पर मर्डर होने वाले शख्स और कातिल, उनका डीएनए मैच किया जाता है। इसके अलावा जो क्रिमिनल्स वगैरह होते हैं उनको आइडेंटिफाई करने के लिए हम यूज़ करते हैं फोरेंसिक लैब को।
इसके अलावा जो टीन एजर होते हैं उनकी आइडेंटिफिकेशंस, उनके रिमेंस की आइडेंटिफिकेशन, यानी कि वो कहाँ से बिलोंग करते हैं। इसके अलावा फोरेंसिक एविडेंसेस वगैरह, ठीक है ना। फोरेंसिक एविडेंसेस वही हो गए कि कोई एक्टिविटी, कोई क्रिमिनल एक्टिविटी हुई है, असल्ट का केस है, कोई मर्डर का केस है कोई, तो उसमें हम डीएनए मैच करते हैं। एज ए फोरेंसिक एविडेंस के तौर पर हम डीएनए मैचिंग करते हैं, DNA फिंगरप्रिंटिंग करते हैं। तो एक्चुअली वो DNA fingerprinting, DNA analyzing ही है, वो इसी मेथड से किया जाता है। इसके अलावा एक बड़ी अहम सी बात है डिटर्मिनेशन ऑफ पेरेंटेज। अब अक्सर ये चीज़ आपने सुनी भी होगी कि बच्चे जो है वालदैन को बच्चों के साथ मैच करने के लिए, पेरेंट मालूम करने के लिए कि बच्चे के पेरेंट्स, हकीकी पेरेंट्स कौन से हैं, तो वो डीएनए भी जो है हम मैच करते हैं, उनका बच्चे का डीएनए और पेरेंट्स का डीएनए, तो वो फिर हम उसको हम कहते हैं कि डिटर्मिनेशन ऑफ पेरेंटेज। उसमें क्या करेंगे, हम चाइल्ड फिंगरप्रिंट लेंगे और उसके पेरेंट्स के फिंगरप्रिंट्स लेंगे और उनको कंपेयर करेंगे। तो इस तरह से फिर हमें डिटर्मिनेशन होगी पेरेंटेज की कि इस बेबी के, इस चाइल्ड के रियल पेरेंट्स कौन से हैं। इसके अलावा ह्यूमन पॉपुलेशन की एवोल्यूशनरी हिस्ट्री, अगर तो हम एवोल्यूशन स्टडी कर रहे हैं, फॉसिल्स की स्टडी कर रहे हैं, ठीक है ना, पैलेंटोलॉजी के अंदर भी ये यूज़ होता है, फॉसिल्स की स्टडी करने के अंदर भी यूज़ होता है। तो एवोल्यूशनरी हिस्ट्री मालूम करने के लिए भी हम इसको DNA analyzing को यूज़ करते हैं, फिंगरप्रिंटिंग को यूज़ करते हैं। तो ये कुछ एप्लीकेशंस थी जो कि आज इस मॉडर्न दौर के अंदर Biotechnology के मरहून मिन्नत हैं। और ये जो DNA analyzing है ये बड़ी इंपॉर्टेंट सी टेक्निक है Biotechnology की। ये डायग्राम देखें ज़रा, इस डायग्राम के अंदर आपको नज़र आ रहा होगा ये पहला जो ग्राफ है इसमें एम फॉर मदर है और सी फॉर चाइल्ड है और एफ फॉर फादर है। अब इनके डीएनए सेगमेंट्स को हमने निकाला है, वैसे ही उनके आर एफ एल पीज बनाए जब पीछे आप पढ़ के आ चुके हैं, और उनको फिर इलेक्ट्रोफोरेसिस करवाई, रन करवाया, तो उनमें से जो है फिर हमें ये जो एरोज़ आपको नज़र आ रहे हैं, इन एरोज़ से ये पता चल रहा है जो एक ही लाइन में होंगे वो फिर क्या होंगे कि वो उस चाइल्ड के मदर फादर हैं। इस केस में आप देखें ज़रा, अब यहाँ पर चाइल्ड है और एक एफ़ वन एक फादर है, एक एफ़ टू दूसरा फादर है। तो दोनों क्लेम कर रहे हैं ये मेरा चाइल्ड है, ये मेरा चाइल्ड है, और साथ में मदर है, उसके डीएनए सब के डीएनए रन करवाए हैं, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस करवाई, तो एफ़ टू के जो है ये एक ही लाइन में आ रहे हैं चाइल्ड के साथ, ज़्यादा मैचिंग एफ़ टू के साथ हो रही है, तो इसका मतलब ये है कि एफ़ टू जो है उसका फादर है। इसके अलावा जो डीएनए का टेस्ट, इसी तरह DNA fingerprinting को फोरेंसिक साइंस के अंदर भी जो है हम यूज़ करते हैं। ये डायग्राम ब्लैक सी आ गई है, ये जो ब्लैक ब्लैक आपको नज़र आ रहे हैं ये डीएनए के वो आर एफ एल पीज़ हैं। अब एक एग्जांपल लें जो आपकी बुक में भी कोड है। एक कोई वुमेन है, कोई असल्ट हुआ जिसका, या कोई मर्डर हुआ है इसका, तो उसका हमने उसकी स्किन से उसका स्पेसिमन लिया, ठीक है, उसका विक्टिम का ब्लड लिया, बॉडी है, डेड बॉडी है, उसका ब्लड लिया, ब्लड से डीएनए निकाल के फिर जो है हमने इस लाइन में रख दिया, F R F L Ps बना के। इस तरह से फिर अब उसने मज़ाहमत तो की होगी ना, कोई जो उसको कत्ल करने आया है या जो भी है, उसके साथ उसकी कोई मतलब लड़ाई हुई होगी, हाथ उसने नोचा होगा उसको, उसके हाथ में उसके हेयर, मर्डरर के हेयर रह गए होंगे, या फिर कोई स्किन को उसने स्नैच किया होगा तो कुछ स्किन के सेल रह गए होंगे, वहाँ से हम डीएनए का फ्रेगमेंट ले लेंगे। इसके अलावा कुछ सस्पेक्ट्स होंगे, ठीक है ना, कोई जिनके ऊपर शक है, ठीक है जो, या फिर सस्पेक्ट होंगे, या फिर जो है उनको कोई लिंक होगा मर्डर के साथ, मर्डरर के साथ, उन सब के सैंपल लेके हम रन करवाएंगे। जो एक ही लाइन में आएंगे वो जो है मैच करेंगे, उनका डीएनए मैच कर रहा होगा, वही जो है मर्डर मर्डरर होगा। और जो बिल्कुल करीब करीब होंगे वो उससे उनका थोड़ा बहुत लिंक होगा, जो दूर होंगे वो उनसे उनका कोई ताल्लुक नहीं है। जो करीब करीब होंगे एक ही लाइन में है वो तो कंफर्म है, उनका डीएनए मैच हो रहा है। और जो करीब करीब जिनके डीएनए के फ्रैगमेंट आ रहे हैं वो उसका मतलब ये है कि वो कोई ना कोई उनकी फैमिली में से हैं और करीबी हैं उनके। तो इससे फिर क्लियर हो जाएगा कि मर्डर का पता चल, मर्डर का पता लग जाएगा कि कौन किसने कत्ल किया है। ठीक है जी, तो इस तरह से DNA analyzing की जाती है, DNA fingerprinting की जाती है। ठीक है बच्चों, समझ आ गई आपको? अगर कोई आपको प्रॉब्लम हो, कोई समझ ना आ रही हो कोई चीज़, कोई आपका क्वेश्चन हो तो यूट्यूब वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। इसके अलावा फेसबुक पे मेरा पेज है बायोलॉजी सोल्यूशन के नाम से, यूट्यूब पे भी है, आप में से कुछ लोगों को पता होगा। और उस पेज पे वहाँ पे भी जो है आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट लेक्चर में हाज़िर होंगे। आज के लिए इतना ही था। अल्लाह हाफिज़।